मैं सेयद नहीं मुसे कल जो हमारा टोपिक चल रहा था अजएक्टिव का उसी को ही हम आगे बढ़ा रहे हैं अजएक्टिव के हम आज है टाइप्स डिसकस करेंगे वाट इस टाइप्स अजएक्टिव तो कुछ टाइप्स में आपको राइट डाउन कर रहा हूं बोर्ड पे एक है डिस्टिब्यूटिव डेमंस्ट्रेटिव इंटेरोगेटिव पॉन्टिटेटिव तो यह कुछ अजएक्टिव के टाइप्स में आपको बोर्ड पे राइट डाउन किये हैं डिस्टिब्यूटिव डेमंस्ट्रेटिव इंट्रोगेटिव इसके अलावा हम आर्टिकल को भी ले ले लेते हैं आर्टिकल एजएक्टिव ही काम करते हैं और इसी अजएक्टिव से हमारा जो एक टोपिक बनेगा वो बनेगा डिगिरी जो बोर्ड में आपके दो नमबर का सवाल आता है ज्यान रखना और एक इसी अजएक्टिव से हमारा टोपिक बनेगा आर्टिकल ये भी बोर्ड में दो नमबर का सवाल आता है तो डिस्टिब्यूटिव जो मैंने पिछली क्लास में आपको प्रोनाउन पढ़ाये थे मैंने का आद आपको प्रोनाउन एजएक्टिव काम करते हैं कब जब वो अपने बाद में क्या ले लेते हैं नाउन ले लेते हैं तब तो ये वही है distributed मैंने आपको पढ़ाया था each, every ये सब distributed pronoun हैं लेकिन आप ये distributed adjective बन जाते हैं कब जब age के बाद हम क्या जोड़ दिया मैंने book जोड़ दिया तो ये book क्या है नाउन है तो अब इस टाइम पर ये जो each है ये किस category में आएगा ये objective की category में आएगा ऐसे ही demonstrative मैंने आपको पढ़ाया था this, that, these and those ये जो हैं ये demonstrative, adjective हैं कब जैसे मैंने ये लिखा आपके सामने this book है अब इस टाइम ये जो this है ये किस category में हैं, ये adjective की category में है क्योंकि इसके बाद आने वाला जो word है वो क्या है, noun है तो pronoun है जे adjective काम करते हैं कब जब वो अपने बाद noun है ले लेते हैं, तब एक है interrogative pronoun interrogative वही है, जैसे मैंने आपको बताया था which बताया था where बताया था what बताया था, ये सब interrogative, adjective कैटेगरी में है अब कैसे, जैसे मैंने यहाँ which के बाद क्या ले लिया which book है, अब ऐसे, और एक मैंने इसको इस तरीके से ले लिया, which class, अब इस टाइम पर हम बिसकस करेंगे, ये एक phrase बन गया, और यहाँ पर जो which दे रखा है, which अगर ये single आता है, तब तो ये pronoun है, अब मैंने ये जोड़ दिया class, तो अब इम इसको अलग अलग ना पढ़के, इसको एक phrase के तोड़ पर पढ़ेंगे तो अब इस टाइम पर, यहाँ पर जो ये which है, ये क्या काम कर रहा है ये अब अजेक्टिव का काम कर रहा है ऐसे ये quantitative है, अजेक्टिव है आपके जो importance जो है, वो है इस टाइम जो important है, वो है article, तो article क्या चीज़ है article A and the day ये ऐसे article है article जो होंगे, वो किस category में रखे जाते हैं, वो adjective की category में रखे जाते हैं कल की जो हमारी class होगी वो इस article की descriptive knowledge में आपको color दूँगा तो इसके बाद जो हम बाद करेंगे, ये जो pronoun के जो कुछ types मैंने आपको बताए थे, ये सोरी adjective के जो मैंने types बताए दे, ये सारे वही type हैं जो हमने last class में as a pronoun बढ़ादा, तो adjective की especially quality क्या है वो अपने बाद में क्या लेते हैं noun, तो कल हम इसके बाद में बढ़ेंगे, article फिर इसी से ही हमारा एक topic निकलेगा जो आपके syllabus में हैं और दो नमबर का आता है degree, तो ये adjective article बनाते हैं and degree बनाते हैं, तो ये कुछ types है, आजेक्टिक जो मैंने लिखे हैं, जब तक कि चैनल को like कीजिए, share कीजिए and subscribe कीजिए